पंजाब, हर्याना और दूसरी जगे से बहुत सारे लोग आए और किसे 10 वर्षों में 1000 लाखों और हेटेर जमीन है उन्होंने मद्वदेश के खरीद लिए अब क्रिशी को हम उद्योग का दर्जा देने की बात सरकार कभी कभी करती है और ये अभी भी उद्योगों को जमीन उपलब्द कराने के लिए ये जो क्रिशी जमीनों को उद्योग खरीश सकें और उसकी सीमा समाप्त की जा रही है कि जितनी जमीन वो खरीशना चाहें वो खरीश सकते हैं तो क्या ये दोनों बाते हैं मत्ब वदेश में करसी विवसाय को खतम करने के लिए और उसी जग करसी को पूरता हम ओड्योग जगत को सौपने की कोई प्रिक्रिया है साघी से करसी जगत को अद्योग को सौपने की की प्रिक्रिया यह तो मुझे इस्प decor को दिखाई ने दे रहा पर भुकिसानों कोई भूमी को हर अपने का ये सबसे बड़ा संत मुझे दिखाई देगा कजी बात ये है कि जो काम किशान करते हैं चाहिए वो कोई भी विखती हो उसे खाने के लिए दो टाइम भोजन चाहिए है क्हान चाहिए वो किशान के द्वारा हो और migrant के त्व द्वारा वो बनाया जाता है उसे वीवित्ता नहीं होती वो जो जिस दर्द पे बेचना चाहते हैं तो वो एकाधिकार उद्ध्यों जगत में जाने के बाद एकाधिकार पनपता है और अभी यह हजारां लाखों किसानों के पास जो पादन होता है उसमें एकाधिकार नहीं आता है अभी टमाटर की फसल आई दोुपे किलो भिक गई लेकिन अदी वो काटपेटस रहते हैं तो उसको उद्ध्योगों की सरणी में संभर्द करके थी वो साल भर पचात रुपे किलो भीकटी हैं लेकिन 2 रुपय किलो वाली जो इस्तितिया होती थी वो दीजे-दीजे खतम हो जाती है तो अभी भी जैसे उद्योग जगत का दर्जा मिल गया कृशी भूमियों पर उद्योग वालों ने अपने तरीचे से उद्योगों की तरह कृशी विफसाय हाथ में ले लिया और मन्मानी कीमत में ब्रांडेट करके जैसे आजकल ब्रांडेट का चलन बढ़ गया है यह हर चीज ब्रांड से बिक रही है तो चावल बातमती ब्रांड का है तो वो 70 रुपे किलो है या 200 रुपे किलो है या ट्रमाटर जैन्रिक है यह है तो अब ये सब ब्रांडिट करशी उपात बिखने की सितियां आगे हैं तो क्या इससे आप कहीं लाबकार ही मानते हैं प्रदेश के आर्थी विकास में इसका कोई इसमें जो मैंने कहा कि किसान जो साथ करोट दोजिकार होगा इससे जिसको कोई काम नहीं मिलेगा इससे प्रदेश का विकास नहीं होगा और आम जनता गरीब जनता मिडल क्लास का आदमी के लिए फिर टमाटर गिहों की रोटी चावल जो आज बहुत सस्ते मिल रहा है ये मिलना दूबर हो जाएगा तो उससे तरहिमा मन जाएगी क्योंकि ये प्राकर्टिक कुछ बादा नहीं किसी कार खाने में तैयार नहीं हो सकता इसके लिए समय चाहिए अंकूल मौसम चाहिए अंकूल परस्तितिया चाहिए एक बहुत लेबर चाहिए बड़े परिशन के साथ में किसान अन्यदो को पैदा करता है तब ये अन्यदों पैदा होता है जो जीवन रक्षा के उपाय है जीवन रक्षा का उपाय अगर जोग जगत के हाथों में जाता है तो निशित तोर से पूरे देश में कुहरा मचेगा और आम गरीम जनता इससे दूर होती चलिए आईगी एक छोटा सरी और बात कांग्रेश तो किसान विरोधी थी ही या योग केले की गरीब विरोधी थी इसके रिप्लिस्मेंट में पूरे देश वरुन भाजपा एक नए रूप में सामने आई है बाजपा के वारे में कहाया जाता था कि इस प्रिचारेक गाउं-गाउं में इन्हे पूरे भारत की और रास्टी ताकि पूरी समझ है और यह भारत को मत्लब पूरा हिंदु राष्ट बनाते गुए हिंदु सामाजित व fatto और संस्क्रयत को जीवित रखेंगे तो ये तो उल्टा होता देख रहा है तो इसमें संग और अन्वांसिक संगतनों की क्या भूंका हो सकती है इस परिवर्तन के दौर में दिखिए संग के जित्ते भी अनुजांगिक शंग्ठन है उनने दो वर्सका फक्तिबन लगा दिया है कि आप सरकार ते खिलाफ कोई आनुजा नहीं करेंगे और संग के ही सारी उप्रम में भाजा पाबी एक संग्ठन है जब तक इनकी सरकार होगी तब तक ये अपनी सरकार का ब्रोद नहीं करेंगे कहीं कोई राष्टबाद नहीं है कहीं कोई कल्चर की बात नहीं है जिस कानून के तहट किसान को उसकी भूमी का चार गुना मौपजा बेलेगा आपको आश्र की बात होगी कि मद्द प्रदेश में अभी जस्ट जो जमीने सड़क पर गई है इस्टेट गौर्वर्मेंट ने उनको चार गुना मौपजा देने से मना कर दिया कहा कि हम नहीं मानते इस केंट के कानून को अब वो किसान हमता है जो कारेक्टर गाइड लाइन उसी से देंगे चार मौजा नहीं देंगे वो ऐसा क्यों कर रहे हैं क्योंकि उन्हें पता है कि केंट सरकार बहुत जल्दी इस कानून को बापस लेने वाली है भूमे अजिकरन कानून को बापस ले रहे हैं मतलब ये कांग्रिस ने जो कई बरसों की मेहनत के बाद पीवी राजगोपाल साहब ने आगरा तक जो पदल माश किया थे लाकिसानों को लेगर उसके दबाओं के चलते ये मांग पूरी मानी गई थी जब ये एक्ट पास हुआ लोग सभामे तो राज सभामे इसको फेल करने वाली भाद्ती जन्ता पार्टी सबकार के लोग बैठे राज सभामे उनने इसको फेल किया तब जेराम नमेश जी ने राज सभामे कहा था कि चूकी हमारे साथी में तरवन जेड़ी सुतना सुराज जी इसमें सन्लोदन चाहते हैं कुछ और कि 80% किसान जब तक इस जमीन को नहीं देना चाहेंगे तब तक हम जमीन का धिगर नहीं कर सकेंगे मौपजा चार गुना देंगे कारखाना कोई भी लग रहा है जब कारखाना बंद हो जाएगा तो उस कारखानी की भूमी बापिस उसी परिवार को दी जाएगी इस परिवार जमीन ली गई थी बहुत बढ़ी नहीं एक्ट था अब इससे उद्योग लगाने में दिक्कत आ रही सरकारों को इसलिए उद्योग पत्यों को सहुलियत देने के लिए इस एक्ट को वापस कर रहे हैं सेलिंग कानून लेके आ रहे हैं ताकि गरीब किसानों से उनकी जमीने छीनी जा सके और किसान भी लालच में आकर करसे मु का फंदा है और इससे जमीन नहीं बचेगी हमने घोसा भी की थी हमें एक इंची भी उपजाओ जमीन इस मत्परदेश की उद्योग को नहीं देंगे सिर्दा सिंग चोहान ने भी हमारे दवाओ के शलते ये कहा था आपने बाच्णों में एक बार नहीं अने को बार कहा था कि हम किसी की उपजाओ भूमी नहीं देंगे उद्योग खाकार खानों को केवल जो बंगर भूमी पड़ी ये प्रत भूमी पड़ी हुई है वही भूमी हम उद्योग को देंगे आज वही सिर्दा सिंग चोहान की सरकार वो दो पत्योग भूमी के लिए वाद कर रही है दि किसानों के लिए